देश की जानकारी में नहीं है, मैं खुलासा कर रहा हूं अभी। जब अटल जी प्रधानमंत्री बने 98 में, दूसरी बार बने, पहले बार तो 13 दिन का था, तो दूसरी बार बने 98 में, उन्होंने संविधान की समीक्षा के लिए एक कमेटी का गठन की घोषणा की। अटल जी चाहते थे कि सुप्रीम कोर्ट के retired chief justice MN. Venkatachaliah इसकी अध्यक्षता करें। वेंकटाचलैया जी मान गए। तब उनको टर्म्स ऑफ रेफरेंस भेजा गया इस समीक्षा समिति का, और समीक्षा समिति के टर्म्स ऑफ रेफरेंस में पहले नंबर पर था to examine movement from parliamentary form of government to presidential form of government, यानी कि जो ढांचा है संविधान का उसको बदलने की प्रयास की गई। आप जानते नहीं है, मैं अभी पहली बार कह रहा हूं। वेंकटाचलैया जी ने कहा अगर ये टर्म्स ऑफ रेफरेंस रहेगा मैं इस समिति की अध्यक्षता करने के लिए तैयार नहीं हूं। उनको मनाने की कोशिश की गई पर वो माने नहीं। तो तब एक नया टर्म्स ऑफ रेफरेंस प्रकाशित किया गया जिसमें जो पहले कहा गया था move from parliamentary system to presidential form of government, उसको हटाया गया। इसकी जानकारी मुझे खुद वेंकटाचलैया जी ने दिया है दो बार। वो आज भी हैं, बेंगलोर में रहते हैं, और उन्होंने दो बार मुझे कहा है कि यह प्रयास की गई जब संविधान की समीक्षा के नाम पर बेसिक स्ट्रक्चर को बदलने की कोशिश की गई। आज जो अभी अभी कन्हैया कुमार ने कहा है, एक संवैधानिक संस्था दूसरे संवैधानिक संस्था पर आक्रमण कर रहा है, बड़ा अद्भुत है। ये कभी नहीं हुआ हमारे देश में कि एक संवैधानिक संस्था दूसरे संवैधानिक संस्था पर रोज आक्रमण कर रहा है। आज सुबह भी आक्रमण है, मैंने अभी अभी देखा कि न्याय मंत्री, बड़ा अन्याय है कि हमें ऐसा न्याय मंत्री मिला है, इससे बड़ा अन्याय नहीं हो सकता हमारे देश में। और न्याय मंत्री ने अभी चीफ जस्टिस को खत लिखा है कि कलीजियम में राज्य सरकार और केंद्र सरकार के नुमाइंदे होने चाहिए। ये बेसिक स्ट्रक्चर बदलने की कोशिश की जा रही है और जानबूझकर न्यायालय और सरकार के बीच में, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी के बीच में।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.